आज हम NCERT का एक्सरसाइज 1.3 पढ़ने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं NCERT का एक्सरसाइज 1.3 क्या कहता है। कह रहा है prove that under root five is a irrational number. देखिए हमने क्लास 9th में पढ़ा है, क्या पढ़ा है कि इरेशनल क्या होता है, इरेशनल क्या होता है। हमें पता है under root five irrational number है, हमें इसी बात को प्रूव करके दिखाना है। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए कि हम क्या करते हैं, लेट, ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, let under root five, under root five is a rational number, ठीक। तो देन क्या होगा, अगर अंडर रूट फाइव एक, एक रेशनल नंबर है तो क्या मैं अंडर रूट फाइव को पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकता हूं कि नहीं लिख सकता हूं? बताइए, लिख सकता हूं? कोई कंफ्यूजन तो नहीं? क्यों? क्योंकि जो रेशनल नंबर होते हैं उसको हम पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं। अब देखिए, अब देखिए क्या, where q equal to not zero, ये बात भी पता है आपको कि रेशनल नंबर में q इक्वल टू जीरो नहीं होगा। एक और बात, ये जो p अपॉन q है यहां पर, ये p अपॉन q अपने लोवेस्ट टर्म में है। अब आप कहोगे ये लोवेस्ट टर्म क्या होता है, ये सिंपलेस्ट टर्म में है। कहोगे अब ये सिंपलेस्ट टर्म क्या होता है? देखो जैसे हमने यहां पे लिखा, हमने यहां पे लिखा एट अपॉन ट्वेंटी, तो ये सिंपलेस्ट टर्म नहीं है, ये लोवेस्ट टर्म नहीं है। क्या है लोवेस्ट टर्म? आपने इसे काटा, फोर टू जा एट, फोर फाइव जा ट्वेंटी। अब क्या इसे काट सकते हो आप? काट को काट सकते हो बताओ? नहीं काट सकते ना। यानी कि ये जो टू अपॉन फाइव है ये अब अपने सिंपलेस्ट फॉर्म में है। अब ये सिंपलेस्ट फॉर्म में है तो इसका क्या, तो इन दोनों का अगर हम एचसीएफ निकाले, टू और फाइव का एचसीएफ निकाले तो एचसीएफ होगा वन। एचसीएफ कितना होगा? वन। तो इसीलिए टू और फाइव जो है को प्राइम नंबर है, यानी कि अगर दो नंबर का एचसीएफ वन आए तो उस नंबर को हम क्या कहते हैं? को प्राइम नंबर कहते हैं। बताइए कोई दिक्कत, कोई कंफ्यूजन है? नहीं है। चलें आगे। तो P and Q R, P and Q R co prime number. चलिए ठीक है, चलते हैं आगे। अब एक बात बताइए, under root five P Q इधर डिवाइड में, इधर हम ले आते हैं उसे मल्टीप्लाई में ले आते हैं, इक्वल टू पी। इसे हम मान लेते हैं इक्वेशन फर्स्ट। क्या? Equation first. अब करिए स्क्वायर स्क्वायर बोथ साइड। तो जब दोनों तरफ हम स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, ये स्क्वायर से अंडर रूट कट गया, फाइव बचा, यहां बचा Q square equal to P square. अब एक बात बताइए, फाइव का उधर भेज दीजिए, Q square equal to P square upon five, यानी कि फाइव से पी स्क्वायर क्या हो रहा है, कट रहा है। तो लिख सकते हैं फाइव, ये एस नहीं है, फाइव डिवाइड पी स्क्वायर। अब कहोगे, अब एक बात बताओ मेरे को, अगर मैं लिखूं फाइव डिवाइड टेन का स्क्वायर, तो क्या फाइव टेन को नहीं काटेगा? बताइए, अगर वो टेन के स्क्वायर को काटेगा तो टेन को भी तो काटेगा ना, ठीक है। चलिए, तो इसका मतलब ये, इसका मतलब ये कि फाइव डिवाइड पी, क्लियर सी बात है। अगर फाइव जो है पी को डिवाइड कर रहे हैं, तो अब हमने पी में फाइव से डिवाइड किया, पी में फाइव से डिवाइड किया तो कुछ तो क्विटेंट आएगा, उस क्विटेंट को हम सी मान लेते हैं, लेट उस क्विटेंट को हम क्या मान लेते हैं, सी मान लेते हैं। सी मान लिया हमने। चलिए आगे, यानी कि, यानी कि हम लिख सकते हैं p equal to five C, ये हो गया equation second, p equal to five C. अब क्या करते हैं, put equation second in equation first, जो हमारा सेकेंड इक्वेशन है उसको हम फर्स्ट में पुट कर देते हैं। फर्स्ट इक्वेशन था हमारे पास five Q equal to P five, ये हमने लिख दिया। अब क्या करते हैं हम, square both side, under root five Q का स्क्वायर इक्वल टू फाइव सी का स्क्वायर। अब एक बात बताइए कितना हो जाएगा, five Q square equal to twenty five C square. Five को हम उधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा twenty five upon five, twenty five upon five C square. तो Q square equal to five C square, यानी कि Q square upon five equal to C square. अब आप एक बात बताइए, five divide Q square, it means that five divide Q, देखिए फाइव क्या क्यू को भी डिवाइड करेगा। चलिए हम आगे करते हैं, ठीक, five divide Q, five divide Q करेगा। अब एक बात करते हैं कि Q upon five equal to हम क्या मान लेते हैं, एक नंबर मान लेते हैं, लेट कर लेते हैं डी, मतलब यहां पे कुछ तो क्यूटेंट आएगा ना कट के, हम उसको क्या करते हैं, डी मान लेते हैं। डी मान लिए। अब देखिए क्यू, अब, अब क्यू इक्वल टू हम लिख सकते हैं फाइव डी। अब एक बात देखिए, Q equal to five D है और P equal to five C है। बात को बहुत ध्यान से समझना, अगर हम इन दोनों का एचसीएफ निकालने जाएं, एचसीएफ, तो दोनों में क्या कॉमन दिखाई दे रहा है आपको, पांच। एचसीएफ कितना आ गया, पांच आ गया। लेकिन हमने शुरू में क्या कहा था, हमने कहा था कि ये जो है P अपॉन Q ये को प्राइम नंबर है, यानी इसका एचसीएफ वन होना चाहिए। लेकिन यहां एचसीएफ क्या आ रहा है, फाइव आ रहा है ना भाई। मतलब क्या, हमने जो सोचा था तो गलत हो गया, हमने जो सोचा था वो गलत हो गया कि नहीं हो गया बताइए। फाइव कैसे आ सकता है, आई नहीं सर, मतलब क्या, हमने गलत सोचा था। क्या सोचा था गलत, कि five is a let, five is a, हमने जो माना था five is a rational number, तो ये हमने क्या किया था, गलत माना था। तो अब हम क्या करेंगे, तो अब हम क्या लिख करेंगे, लिख देंगे। क्या लिखना है, आवर सपोजिशन इज इनकरेक्ट। तो जब हमारा सपोजिशन इनकरेक्ट हो गया that under root five is a rational number, तो जब हमने सोचा कि अंडर रूट फाइव एक इरेशनल, रेशनल नंबर है और हमारा सपोजिशन गलत हो गया, हमने जो सोचा गलत हो गया, इसका मतलब क्या है, बची गया एक under, so under root five, so under root five is a irrational number. तो आप इसे समझ गए, तो रटने की कोई जरूरत नहीं है, अगर ध्यान से देखा जाए आराम से समझ सकते हो, आप इसे नोट करो। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है prove that three plus two under root five is a irrational number. तो देखिए अगर आप एक सीख गए तो फिर बाकी आसान हो जाता है। चलिए देखते हैं कि कैसे करना है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, थ्री प्लस थ्री प्लस क्वेश्चन क्या है, two under root five, two under root five, let, let three plus two under root five is a rational number. तो हम क्या करते हैं, three plus under two under root five को एक रेशनल नंबर मान लेते हैं। Then, then three plus two under root five equal to क्या होगा, पी अपॉन क्यू होगा, where, where Q equal to not zero and, and P and Q R, Q R को prime number. बताइए यहां तक किसी को कोई कंफ्यूजन है? को प्राइम नंबर हमने पहले क्वेश्चन में डिस्कस किया था। चलिए अब एक बात बताइए कि क्या मैं, क्या मैं इसे ऐसे लिख सकता हूं, ये थ्री इधर प्लस में उधर किस में जाएगा, माइनस में जाएगा। देखिए एक कोशिश करनी है, क्या कोशिश करनी है कि अंडर रूट फाइव को आप इधर रहने दे और बाकी जो सब है इन सबको आप उधर ट्रांसफर कर दे। कहोगे इसका क्या फायदा होगा, वो आपको लास्ट में पता लगेगा, पहले आप इतना तो करिए। चलिए अंडर अब क्या करते हैं, पहले थ्री है प्लस में, इसे हम भेजते हैं उधर माइनस में, तो two under root five equal to P upon Q minus हो गया थ्री। अब क्या करते हैं, इस टू को भी हम उधर भेज देते हैं, under root five P upon Q, two यहां भी आएगा और यहां भी आएगा। अब एक बात बताइए मुझे, एक बात बताइए, अगर कि पी, पी जो है, P and Q are integer, P and Q क्या है, इंटीजर्स है, इसका मतलब, इसका मतलब क्या होगा कि P upon two Q minus three upon two is a rational number. अब एक बात बताइए, इसके इक्वल ये है, ये रेशनल नंबर है तो ये भी क्या हो गया भाई, ये भी रेशनल हो गया। तो under root five is a rational number. अरे अरे रुक जाइए, अभी तो हमने पहले क्वेश्चन में क्या प्रूव किया था कि अंडर रूट फाइव क्या है, इरेशनल नंबर है, है ना भाई। लेकिन इसके अकॉर्डिंग तो क्या हो रहा है, रेशनल। तो क्या करते हैं, but, but under root five is a irrational number. तो इसका मतलब क्या कि ये भी क्या होगा, सिंपल सी बात है, इरेशनल नंबर होगा, होगा ही नहीं होगा। तो this show that our supposition is incorrect, कि हमने जो सोचा, हमने जो सोचा वो तो इनकरेक्ट हो गया। So three plus under root, uh, three plus two under root five is a, तो करेक्ट क्या होगा कि हमने सोचा वो इरेशनल है, हमने जो सोचा वो गलत हो गया, तो रेशनल तो है नहीं, तो क्या होगा, is a Irrational number. Clear ऐसी बात है, नोट कर लीजिए। अब क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहे हैं prove that following are irrational number. तो सबसे पहला है, तीन क्वेश्चन है इसमें, पहला है one upon under root two, one upon under root two पहला क्वेश्चन है। तो क्या करते हैं, let, let one upon under root two is a rational number, rational number, ठीक है। इसका मतलब क्या होगा, then one upon under root two equal to P upon Q where Q equal to not zero and P and Q are co prime number. बताइए कोई दिक्कत तो नहीं ना, को प्राइम वगैरह अब तो आपको पता है। अब क्या करते हैं, हम इसको रेशनलाइज कर लेते हैं, one upon under root two को रेशनलाइज सीख रखा है ना आप लोगों ने, नाइन्थ क्लास में सिखाया गया, टेंथ में आपके बहुत काम आने वाला है, ठीक है। तो ये हो गया अंडर रूट टू और रूट टू रूट टू की मल्टीप्लाई हुई तो क्या हो गया टू पी अपॉन क्यू। तो क्या होगा कि P and Q are integer, so two P upon Q is a rational number, ठीक है। P two upon irrational number हो गया। अब एक बात बताइए, ये रेशनल हो गया तो ये भी रेशनल होगा, under root two is a rational. अरे रुकिए जरा, हमने प्रूव क्या किया था कि अंडर रूट फाइव क्या है, एक इरेशनल नंबर है। तो देखो अंडर रूट फाइव इरेशनल है तो अंडर रूट टू भी इरेशनल होगा, अंडर रूट थ्री भी इरेशनल होगा, अंडर रूट सेवन भी इरेशनल होगा, होगा या नहीं होगा? सारे का एक जैसे ही प्रूवमेंट है, कर सकते हैं आप। तो अंडर रूट टू क्या है, इरेशनल नंबर है। फिर यहां क्या, but, but under root two is a irrational number, ठीक है। अब एक बात बताइए, अंडर रूट टू क्या है, so our supposition is incorrect. हमारे, हमने जो सोचा गलत हो गया। हमने क्या सोचा था कि ये एक रेशनल नंबर है, हमने जो सोचा वो गलत हो गया। इसका मतलब क्या है, one upon under root two is a irrational number. Clear है? चलिए आप इसे नोट कर लीजिए।